श्री गंगानगर के अनूपगढ़ में इन दिनों गेहूं की सरकारी खरीद का काम युद्ध स्तर पर है। वहीं गेहूं की खरीद में भ्रष्टाचार भी जमकर हुआ। कहीं गेहूं की ढेरी पास करवाने की एवज में रिश्वत मांगी जा रही है तो कहीं गेट पास के बदले रिश्वत मांगने का मामला लगातार सामने आया। इस मामले का वीडियो सोशल मीडिया पर भी जमकर वायरल हुआ। वहीं जब इस मामले में एफसीआई के जिला प्रबंधक लोकेश कुमार को अवगत करवाया गया तो उन्होंने संबंधित व्यक्ति के खिलाफ मुकदमा दर्ज करवाने की बात कही। सरकारी कट्टों से सरेआम गेहूं निकाला जा रहा है और ऐसा ही एक वीडियो सोशल मीडिया पर जमकर वायरल हुआ। एफसीआई जिला प्रबंधक ने उचित कार्रवाई का जहां आश्वासन दिया है। गेहूं की सरकारी खरीद में भ्रष्टाचार लगातार एक के बाद एक सामने आ रहा है और ऐसा ही एक वीडियो सोशल मीडिया पर जमकर वायरल हुआ, जिसमें साफ तौर पर देखा जा सकता है कि सरकारी गेहूं से किस तरह से बंद कट्टों में गेहूं निकाला जा रहा है।